आज हम आपको radiology Course के बारे में बताने वाले हैं। समय के साथ कई तरह के कोर्स आए हैं, लेकिन चिकित्सा क्षेत्र एक ऐसी क्षेत्र जिसकी मांग दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। इस बढ़ती हुई ट्रेंड को देखते हुए ज्यादातर स्टूडेंट्स चाहते हैं कि वह अपनी करियर मेडिकल के क्षेत्र में बनाएं। आपको बता दें, ऐसा नहीं कि मेडिकल क्षेत्र के मतलब सिर्फ डॉक्टर ही बनना है। डॉक्टर के अलावा चिकित्सा विभाग में कई सारे कोर्स है जिसके मांग डॉक्टर जैसा ही है। एक ऐसा ही कोर्स रेडियोलॉजी। Radiology kya hai? रेडियोलॉजी चिकित्सा क्षेत्र के, के एक ऐसी शाखा है जहां मरीजों का अंदरूनी रोगों के बारे में पता लगाया जाता है। जब किसी डॉक्टर को पता नहीं चलता कि मरीजों के शरीर के अंदर क्या हुआ है, तब x ray radiography, CT scan, ultrasonography, PET, MRI आदि टेस्ट करने के लिए कहा जाता है। यह सारे काम कोई आम इंसान नहीं करते, इसके लिए रेडियोलॉजी तकनीशियन बनना पड़ता है और इसके लिए रेडियोलॉजी के कोर्स करना जरूरी है। रेडियोलॉजी paramedical course के अंतर्गत आता है। इस शाखा में x ray, ultrasound, MRI, CT scan इत्यादि के बारे में अध्ययन किया जाता है। हर कोर्स की तरह radiology Course करने के लिए भी एक न्यूनतम योग्यता चाहिए। सबसे पहले आपको बारहवीं पास करना होता किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कम से कम पचास प्रतिशत नंबर के साथ। बारहवीं में आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री तथा बायोलॉजी के कॉम्बिनेशन होनी चाहिए। मुख्यतः तीन तरह के radiology Course होते हैं। पहला है डिप्लोमा डिग्री, दूसरा है बैचलर डिग्री और तीसरा है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, कॉलेज अगर सरकारी होगी तो बहुत कम खर्च में पूरे कंप्लीट हो जाएगा और अगर प्राइवेट कॉलेज से करेंगे तो सरकारी कॉलेज के तुलना में कई गुना अधिक Fees लगेगा। यदि औसतन Fees की बात करें तो डिप्लोमा इन रेडियोलॉजी यानी dmrit course दस हजार से एक छह शून्य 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 रुपए के अंदर कंप्लीट हो जाएगा और बीएससी इन रेडियोलॉजी के लिए चालीस हजार से दो शून्य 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 रुपए लग जाएगा। वही एमएससी इन रेडियोलॉजी के लिए तीस हजार से एक शून्य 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 रुपए लग जाते हैं। ऐसे ही video के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और video लाइक कर दीजिए।